नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। औरंगजेब को जिंदा पीर की उपाधि दी गई है, लेकिन जब आप आज की घटना के बारे में सुनेंगे तो आपको लगेगा क्या एक ऐसे शासक जिसने अपने भाइयों की हत्या कराई और अपने पिता की भी हत्या कर दी, जो एक बहुत बड़ा षड्यंत्रकारी शासक था, उसे इस तरह की संज्ञा देना सही है? इतिहासकारों ने अपने अपने अलग-अलग मत दिए हैं और हम आज इस मत की जो सही घटना है उसको जानने का प्रयास करते हैं। ये बात थी लगभग सन सोलह सौ अंठावन और इस समय शाहजहां की तबीयत खराब चल रही होती है। उसके चार बेटे थे, Dara Shikoh, Murad, शुजा और औरंगजेब। उनमें से Dara Shikoh जो था वो एक उदारवादी किस्म का नेता था। उस, उसे बोला जाता है कि उस समय और जो शाहजहां के चार पुत्र थे उसमें से यदि कोई सबसे ज़्यादा धर्मनिरपेक्ष था तो वो था Dara Shikoh. Dara Shikoh हमेशा अपने जनता को प्यार की नज़रों से देखता था और ये एक रीज़न था कि शाहजहां को अपने अंतिम समय में जाके ये आभास होता है कि यदि शासन को सही रूप से कोई चला सकता है तो वो है Dara Shikoh. इसलिए वो चाहता है कि उसके सभी मनसबदार जो थे वो सपोर्ट करें Dara Shikoh को और आगरा के सिंहासन पर अगला शासक Dara Shikoh बने। लेकिन उसी समय ये अफवाह फैलती है कि Dara Shikoh को उत्तराधिकारी बना दिया गया है आगरा का। इधर उसके बाकी अन्य तीन बेटों शुजा, Murad और औरंगजेब, तीनों में इस बात के जब इस बात का जब उन्हें तीनों को पता चलता है तो वो उत्तराधिकार युद्ध शुरू कर बैठते हैं। Murad जो था वो चाहता था कि राजा मैं बनूं और शुजा एक बार आक्रमण कर चुका था Dara Shikoh पर, जिसमें शुजा की पराजय हो गई थी। तो शुजा वापस पूर्व क्षेत्र पर आकर अपना अधिकार करके वहां शासन चला रहा था। इधर पश्चिम का शासक जो कि गुजरात में बैठा था Murad, उसको औरंगजेब मिलता है और औरंगजेब कहता है कि मैं चाहता हूं कि तुम यहाँ का नया शासक बनो और हम दोनों मिलकर आगरा पर चढ़ाई करते हैं। लेकिन Dara Shikoh पर शाहजहां का हाथ था, इसलिए शाहजहां की सारी सेनाएं Dara Shikoh की तरफ से Murad और औरंगजेब की सेनाओं का प्रतिरोध करती हैं। ऐसे में जसवंत सिंह जी Dara Shikoh की तरफ से लड़ने के लिए मालवा आते हैं, क्योंकि उन्हें कहा जाता है कि यदि आप औरंगजेब को रोक लेंगे तो मालवा आपका हो जाएगा।
हालांकि ये युद्ध दो मुगल सेनापतियों के बीच का युद्ध था, फिर भी जसवंत सिंह जी एक बार लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। औरंगजेब बहुत धूर्त किस्म का शासक था। वो Murad को लेकर पहुंचता है। एक जगह था मालवा, जो कि बिल्कुल आगरा और गुजरात से जाते समय दोनों के रास्ते में पड़ता था मध्य प्रदेश में। और मालवा के एक छोटे से शहर में Dharmat पे जाकर दोनों की सेनाएं आमने सामने होती है। औरंगजेब उस समय ये सोचता है कि आज यदि युद्ध होता है तो हम हार जाएंगे, इसलिए उसने एक माह तक वहां पर बैठकर प्रतीक्षा किया, इस धोखे से कि मैं अपनी सेनाओं को यहाँ पर रखूंगा और मैं अकेला अपने पिताजी की स्वास्थ्य के हालत को देखने जाऊंगा। जसवंत सिंह जी के एक सेनापति और थे उसमें, जिनका नाम था कासिम खां। कासिम खां के पास लगभग 35 से चालीस हजार की सैन्य टुकड़ी थी। उस समय इस युद्ध को एक धर्म आधारित युद्ध बताकर औरंगजेब ने कासिम खां का मन बदल दिया और रातों रात कासिम खां Dara Shikoh यानी जिसकी नेतृत्व कर रहे थे जसवंत सिंह, उस सैन्य गुट को छोड़कर औरंगजेब की तरफ आ जाता है। ये एक बहुत बड़ा षड्यंत्र था औरंगजेब का। इससे न सिर्फ जसवंत सिंह की सैनिकों का संख्या घटा था, बल्कि उनके जो सभी जो भी उन्होंने अपने आपस में प्लानिंग की थी, उन सभी प्लान्स का भी पता चल गया था औरंगजेब को। और फिर जब ये युद्ध होता है तो जसवंत सिंह जी को उनके सेनापति वापस ले जाते हैं कि ये युद्ध दो मुगल सैनिकों का है और इसमें आप अपनी क्षति क्यों कर रहे हैं। और जसवंत सिंह जी की सेनाएं अंत में Dharmat से वापस चली जाती हैं और Dharmat का युद्ध औरंगजेब जीतता है। इधर Dara Shikoh को जब पता चलता है कि Dharmat का युद्ध औरंगजेब जीत चुका है और वो वापस फिर से आगरा की तरफ आता है, तो उसी रास्ते में सन सोलह सौ अंठावन में ही सामूगढ़ का युद्ध होता है, जो कि बिल्कुल आगरा से आउटस्कर्ट्स पे वो जगह था। और सामूगढ़ का युद्ध फिर से औरंगजेब जीत जाता है। औरंगजेब अब आगरा पहुंच गया था और उसने सबसे पहले अपने पिता को ही बंदी बना लिया। इधर गुजरात खाली था तो Dara Shikoh आगरा छोड़कर गुजरात आ जाता है। हालांकि बाद में Dara Shikoh को भी, को भी बंदी बनाकर वो मार देता है। लेकिन जो सबसे बड़ा षड्यंत्र इस पूरे राजनीति में हुआ था वो हुआ था Murad के साथ। औरंगजेब Murad को ये कहकर लाता है कि मैं तुम्हें आगरा का अगला राजा बनते देखना चाहता हूँ, और उस Murad की हत्या भी औरंगजेब करा देता है। तो ये जो जिंदा पीर था, इसने अपने न सिर्फ तीन भाइयों की बल्कि अपने पिता की भी हत्या कराई थी, तब जाके सिंहासन पर बैठा था। उम्मीद है ये सच्चे फैक्ट्स वाले जो कहानियाँ ये आपको पसंद आ रहे होंगे। आप इसे लाइक करेंगे और चैनल को ऐसे ही रोचक फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करेंगे। जय हिंद।